आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Welcome to doubtnet Our question is Read the given information to answer the given question यह direction question है यह direction graph देखते है यह है North, South, West and East Now question है Point G is 17 meter to the North of Point H Point G, Point H से North में है यह गया देखते है Distance होगा इतना 17 meter का And यहाँ पे है Point G And H है यहाँ पे Distance है 17 meter का Next है Point G is 4 meter to the East of Point J Point J से East में है खीग है अब J यहाँ पे है जो East direction is set होगी That means J point का होगा J यहाँ पे होगा खीग है And distance होगा 4 meter का यहाँ पे है J Next है Point K is 25 meter to the South of Point J K point यहाँ पे 25 meter South है Point J के अब उपर में तो North direction है नीचे में होगी South direction फीग है Distance होगा इतना 25 meter का And point यहाँ पे K यहाँ पे होगा यहाँ पे K And distance है 25 meter Next है Point K is 12 meter to the West of Point L Point L के West में होगा Point K and distance होगा 12 meter का यहाँ पे देखते हैं के यहाँ पे है West direction होगा यहाँ यहाँ पे होगा L यहाँ पे होगा तभी तो के उसके West में है यहाँ ड्रो करते हैं Distance है 12 meter का And point है यहाँ पे L Point M is 8 meter to the north of Point L Point M है 8 meter का यहाँ distance होगा और north में होगी होगा पेंट M खीग है Let me see distance है यहाँ पे 8 meter का And point है यहाँ पे M North में हमने सबको range कर लिया है कुछ सर्ण देखते हैं How far and in which direction is point M With respect to point H हमें M के position find out करने With respect to H H यहाँ पे given है And यहाँ पे given And distance में find out करना है यहाँ पे हम देखे अगर हम इस line को यहाँ से join कर देते हैं यहाँ पे यह total distance कितने का हो जाएगा यहाँ पर तो यहाँ तक तो यह 17 है And यह 8 है That means 17 plus 8 कितना हो जाएगा 25 यह पूरी J से K तक यह 25 distance है तो यह भी 25 meter का distance हो गया Total G से लेके इस point का हम नेम देते हैं X G से लेके X तक हीं कि है हमें X से लेके M तक का distance find out करना है हमने यह 80 से join कर दिया अब यहाँ पे यह 17 है तो यह कितना distance हो गा यह 8 होगा अब उजिस्टेट इक्वल होगे इसकी ठीक है और हमें पता है कि यह जो distance है G से लेके जे तक का यह 4 मीटर का है क्यां पर यह rectangle form हो रहा है G, J, X, K अब उजिस्टेट इसके equal है यह 25 मीटर है तो यह 25 मीटर है एट में से फिर कितनी हो जाएगे यह भी 4 मीटर हो जाएगे अब उजिस्टेट इक्वल है इसकी ठीक है यह हमने find out कर लिया और हमें पता है के से L तक का टोटल डिस्टेट 12 मीटर है X और L का कितना हो जाएगा 12 माइनस वो कर देंगे B केट 8 मीटर X से लेके L तक का यह distance कितना आजएगा 8 मीटर का ठीक है अब यह अब बुजिस्टेट इसकी 8 मीटर है यह भी 8 मीटर है यह क्या फोर्म हो रहा है यह स्क्वार फोर्म हो रहा है X से M तक का distance कितना हो जाएगा फिर 8 मीटर का ठीक है स्क्वार की all side equal होती है नव हमने distance तो find out कर लिया अब direction देखते है M के with respect to H H हमें पता है South में है ठीक है and उसके right side पे है East and left side पे है West और यहाँ पे M कहाँ पे है H M है यहाँ पे right side पे that means M होगी यहाँ पे उसके direction East distance होगे 8 मीटर के and direction होगे East now option जाग करते हैं यहाँ पे option second is correct 8 मीटर टूवर्ड इस्ट Thank you